जो काम आपके सांसत, विधायक, मंत्री यहां तक की सरकार तक नहीं कर पा रही, वो काम एक फिल्म अभिनेता सोनुसूद करके दिखा रहे हैं। लॉकडाउन से ही जरुरत मंदों की मदद करने में जटे सोनुसूद आज तक नजाने कितने लोगों की सेवा कर चुके हैं। और यह सिलसिला अभी भी जारी है। अभी हाली में सोनुसूद ने कैसे बच्चे की मदद की है जिसे ओनलाइन क्लासेज अटेंड करने के लिए स्मार्टफोन की जरुरत थी। सरकार ओनलाइन क्लासेज तो चलवा रही है लेकिन कभी यह नहीं सोचा कि गरीब बच्चे बिना स्मार्टफोन के कैसे ओनलाइन क करेंगे ऐसा ही एक बच्चा है हपपी जुसे स्मार्टफोन की जरुरत पड़ी तो सीधे सोनू सूथ से डिमान कर डाली सोनू सूथ भी इस बच्चे की डिमान पूरी करने से पीछे नहीं हटे दरसल अंजली नाम की ट्विटर यूजर ने हपपी की तस्वीर ट्वीट करते हुए सोनू सूथ को बताया था कि हपी अपने पिताजी की हेल्प करने के लिए पॉपकॉन बेचता है मैं हपी को जब से मिली हूँ उसकी स्कूल फीस में हेल्प कर रही हूँ अभी उसका ओनलाइन क्लास शुरू हुआ है उसके पास स्मार्टफोन नहीं है पढ़ाई के ल सोनू सूथ ने इधर वादा किया और उधर उनकी टीम ने हपी तक स्मार्टफोन पहुँचा भी दिया जिसके बाद अंजली नाम की ट्विटर यूजर ने एक और ट्वीट कर बताया सोनू सर हपी को मुबाईल तो मिल गया वो बच्चा ऑनलाइन क्लास कर पाएगा सर बादा 10 खंटे में ही पूरा कर दिया अब हमारी बारी है तो सर कब आ रही है पॉपकॉन खाने ट्विटर यूजर के सवाल पर सोनू सूथ ने जवाब दिया अरे वा हीरो लग रहा है हपी पॉपकॉन तयार रख जल्दी आता हूं खाने समीर नाम की ट्विटर यूजर न नहीं छोड़ी है लोगडाउन की शुरुआत से ही सोनू सूथ ने प्रवासी मजदूरों को शेहरों से उनके गाउं तक पहुँचने में काफी मदद की इसके साथ ही आक्टर ने विदेश में फसे छात्रों को भी अपने देश पहुचाने में खूब मंदद की लोगों की एक ही गुहार पर सोनू सूध उनकी मदद के लिए खड़े नजर आए लोगड़ तो उन्हें भगवान का अवतार तक मानने लगे हैं जिस तरह से सोनू सूध लोगों की मदद कर रहे हैं उसे देख कर तो यही कहा जा सकता है कि अगर हर शक्स सोनू सूध हो जाए तो दु बसूरत हो जाए